हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में जिसका नाम है मदर डॉटर कुकिंग शो। जैसा कि आप देखकर समझ ही गए होंगे कि आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ स्पेशल southindian recipe. इसकी सांभर की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी होगा, जो बिल्कुल डिफरेंट तरीके से हम बनाने जा रहे हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये हमने कुछ सामग्री ले ली है। इसमें हमने जो वेजिटेबल आपको डालना है वो आप इसमें कट करके रख दीजिए। और ये हमने sambhar fali ले ली है जिसको हमने अलग रखा है, कड़ी पत्ता है, अदरक का टुकड़ा है, थोड़ी सी हमने तुअर दाल दो बड़े चम्मच भिगो के रखी है, थोड़ी सी हमने इमली भिगो के रखी है, बाकी sambhar masala है और थोड़ा सा गुड़ है। सब्जी में हमने लौकी ली है, कद्दू, गाजर, टमाटर, बैंगन अगर आप चाहें तो हटा सकते हैं, और हमने sambhar fali ली है। अब हम एक कुकर लेकर उसमें ये तुअर दाल डाल देंगे, साथ में हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, हल्दी पाउडर। अब हम सब्जियां ऐड कर देंगे। तो ये बैंगन को हमने चेक कर लिया है इस तरह से कि इसमें कुछ कीड़ा तो नहीं है। अब टमाटर हमने इसमें डाल दिए हैं, कद्दू, लौकी और साथ में हमने गाजर इसमें डाल दिए। नमक डाल के हमने इसमें ढक्कन लगा के दो से चार सीटी ले ली है। ये थोड़ा सा अदरक को हमने क्रश कर लिया है, टमाटर कट कर लिए हैं और इमली को हमने छान कर पानी अलग कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे, इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे, एक बड़ा चम्मच। अब ऑयल के गर्म होने के बाद हम इसमें एक चम्मच राई ऐड कर देंगे, थोड़ा हम इसमें कड़ी पत्ता ऐड कर देंगे। उसके बाद में हमने टमाटर जो कट किया था वो इसमें ऐड कर दिया है। हमने टमाटर दो ऐड किए हैं, एक सब्जी के साथ स्टीम हुआ है और एक हमने इस तरह से कट करा है। साथ में हमने इमली का पेस्ट डाल दिया है, sambhar fali डाल दी है, थोड़ा हमने इसमें गुड़ डाल दिया है। अब हम इसमें sambhar masala डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद ये सब्जियां हमने चेक कर ली है, देखिए अच्छे से बॉईल हो चुकी है। अभी बैंगन जो हमने डंठल समेत डाला था तो उसका डंठल हमने अलग कर लिया है। अब अब एक मैशर की मदद से हमने इसको मैश कर लिया है अच्छे से। सब्जियां हमने थोड़ी बहुत खड़ी भी रखी हैं, आप चाहें तो पूरी तरह से मैश कर सकते हैं। अब इसे मिक्स कर लेंगे, अच्छे से चला लेंगे और ज़रूरत के हिसाब से इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको बॉईल कर लेंगे। अब हम इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। तो हमने थोड़ा सा ऑयल ले लिया है, उसमें हमने एक चम्मच राई ऐड कर दी है। अब हमने जो अदरक क्रश की थी वो इसमें ऐड कर दी है। थोड़ी सी हमने दो लाल मिर्च ऐड की है, कड़ी पत्ता। अब हम इसमें ये तड़का डालकर चला लेंगे। ये देखिए हमारा sambhar रेडी है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी हमने sambhar रेडी किया है। और ये हमने इडलियाँ तैयार की है, साथ में हमने उत्पम रेडी किया है। इसकी रेसिपी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगी क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा था। देखिए हमारा उत्पम भी रेडी है। अब हम इसमें ऊपर से प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर और थोड़ा सा धनिया पत्ती डालकर हल्की फुल्की राई का तड़का इस पर ऐड कर देंगे और इसे भी झटपट रेडी कर लेंगे।
ये हमारी हेल्दी और टेस्टी रेसिपी रेडी है। अब जैसे ही ये सिक जाएगा, हम चलते हैं हमारी सर्विंग की तरफ। अब हम इडलियाँ भी चेक कर लेते हैं, क्योंकि उसको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। ये Idli हमारी रेडी हो चुकी है। अब इसे हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इस तरह से इसे सर्व कर लेंगे। साथ में हमने नारियल की चटनी और पीनट चटनी भी सर्व की है। आपको चाहिए तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, क्योंकि मैंने इसको पहले शेयर की हुई है। ये देखिए हमारा सांभर कितना हेल्दी और टेस्टी रेडी है, जिसमें हमने गुड़ भी यूज़ किया है क्योंकि वो हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। साथ ही वो इमली के साथ मिलकर बहुत ही खट्टा मीठा सा टेस्ट देता है, जो कि सांभर का और भी टेस्ट बढ़ा देता है। तो अगर आपने अभी तक ये रेसिपी ट्राई नहीं की है तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, प्रेस कीजिए बेल आइकन, जिससे आपको नई नई videos मिलते रहे। Thank you for watching.